Dear student, we have to discuss the post 210 developments of ECE in China. हमने दो तीन फेज़ की बात की है। फेज़ वन टू टेन में आने से पहले जो है ना बात करते हैं। फेज़ वन था इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन, वहाँ पे नीड आई किंडरगार्टन की। किंडरगार्टन का जो रोल था चाइल्ड केयर का था। उसके बाद ईसीई ने जन्म लिया। किंडरगार्टन कन्वर्ट हो गए ईसीई के अंदर, early childhood Education के अंदर। early childhood Education जो थी वो एक प्रॉपर एजुकेशन सिस्टम था और उसके अंदर जो है प्रॉपर एजुकेशन सिस्टम के अंदर train teacher, curriculum, pedagogy, assessment, behavioural development, skills, required skills, cognition, ये इसी के मेन फोकस में शामिल था। जब साइलेंट रेवोल्यूशन आया माइग्रेंट का, तो उस वक्त इसी जो है वो उसको कैटर करना मुश्किल हो गया, तो वहाँ पर प्राइवेट किंडरगार्टन ने जन्म लिया। प्राइवेट किंडरगार्टन का जो रोल था वो चाइल्ड केयर का था, जैसे कि किंडरगार्टन का रोल पहले होता है। अब ये दो स्ट्रीम लाइन हमारे पास आ गई। अगर ये बात हमारे जहन में आ जाती है तो हमें जो चाइना के अंदर पोस्ट टू टेन डेवलपमेंट है उसको समझने में आसान हो जाता है। अब इसका मतलब ये है कि हमारे पास दो तरह से बच्चे आ रहे हैं, एक ईसी के बच्चे आ रहे हैं और एक प्राइवेट किंडरगार्टन से आ रहे हैं। कि एजुकेशन अथॉरिटीज़ ने ये नोट करना शुरू किया और रियलाइज़ किया कि healthy growth of the EC in the needs to keep the balance between the public and private kindergarten. वो जो बात हम कर रहे थे, मेजर इशू आ गया ना कि जो पब्लिक किंडरगार्टन था वो तो कन्वर्ट हो गया था ईसी के अंदर। दूसरे लफ्ज़ों में हम ये कह सकते हैं कि एक तरफ से ईसीई का ट्रेंड बच्चा आ रहा है जिसकी बिहेवियर बिहेवियरल डेवलपमेंट शुरू हो गई हुई है, जिसकी स्किल्स डेवलपमेंट होनी शुरू हो गई है, जिसकी कॉग्निशन डेवलपमेंट शुरू हो चुकी हुई है, और दूसरी तरफ प्राइवेट सेक्टर से जो बच्चा आ रहा है जिसके अंदर ये तमाम चीज़ें मौजूद नहीं हैं।
अब ऐसे फेज पर to stop the China from the being a stock in the world, the State Council issued two important policy document 2010। उसने दो डॉक्यूमेंट इशू किए, कौन से? As a solution, it is expected that the more public kindergartens will be established by the year of the 220. उन्होंने कहा कि 2020 के अंदर ज़्यादा से ज़्यादा पब्लिक किंडरगार्टन ECE को स्टैब्लिश किया जाए और प्राइवेट्स जो है वहाँ उनको मिनिमाइज किया जाए। अब उनका टारगेट हो गया 2020 का। अब ये जो जुलाई 2010 के अंदर जो डॉक्यूमेंट आया और इस डॉक्यूमेंट के अंदर जो अनाउंस किया गया और वो नेशनल प्लान बनाया गया for the medium and the long term education reforms के अंदर, उसके अंदर इस प्लान में के अंदर किया गया कि ये जो साइलेंट रेवोल्यूशन हुआ है हमारा माइग्रेंट्स का, इसको कैलकुलेट किया जाए, नीड को असेस किया जाए, प्लान्स को दोबारा से देखा जाए, उसकी फ्लेक्सिबिलिटी को बढ़ाया जाए। यानी आप देखें ना, जब आपने एस्टिमेटेड बच्चे ही सौ रखे थे, बच्चे वहाँ पे 150 आ गए, तो आपका प्लान तो डिस्टर्ब हो गया। पहली बात, इसका मतलब है कि अगले दस सालों के लिए हमें प्लान रिविजिट करना पड़ेगा, नीड असेस करनी पड़ेगी। नीड असेस करने के बाद किंडरगार्टन कितने स्कूल्स, पब्लिक किंडरगार्टन स्कूल या दूसरे लफ्ज़ों में ECE जो हमने बनाने हैं, उन ECE को देखा जाएगा और उसकी डेवलपमेंट, उसकी रिफॉर्म्स लाई जाएंगी, ताकि वो जो हमारे पास बैलेंस थोड़ा अनबैलेंस हो गया था कि एक तरफ हमारे पास पब्लिक सेक्टर से ECE से हमारे पास ट्रेंड बच्चा आ रहा था और उसका बिहेवियरल डेवलपमेंट शुरू हो गया था, स्किल्स डेवलप होनी शुरू हो गई थी और वो एक ही क्लास में जहाँ पे आके बैठ रहा था, और दूसरी तरफ से प्राइवेट किंडरगार्टन से आने वाला जो चाइल्ड केयर की तरफ से आया था। अब इस इश्यू को हल करने के लिए 2010 2020 का जो है ना पोस्ट टू ट्वेंटी टेन प्लान बनाया गया और इस प्लान के अंदर जो मेन फोकस किया गया कि नीड असेस करने के बाद पब्लिक किंडरगार्टन्स की तादाद को इन्हांस किया जाए।